Hello aspirants, welcome to Simply Learn. आज हम लोग Indian Express अखबार पढ़ेंगे UPSC एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से। सो डायरेक्टली स्टार्ट करते हैं। देखिए, पहला आर्टिकल जो आज हम लोग का है वो Cybercrime के ऊपर है। अब देखिए, आप लोगों ने सुना होगा या देखा होगा, किसी फ्रेंड्स के स्टोरी सुना होगा कि बहुत जनों को WhatsApp से Missed Call आ रहा है। वो Missed Call आने के बाद वो लोग मैसेज करते हैं कि वर्क फ्रॉम होम कर सकते हैं, आपको सिर्फ कुछ चीज़ें लाइक करनी होंगी और आपको पर लाइक पे कुछ फिफ्टी रुपीज़ या ट्वेंटी फाइव रुपीज़ करके मिलेगा। आप एग्री करते हो तो फिर आपको इनिशियल कुछ लाइक्स कराया जाता है, फिर आपको एक चैनल ज्वाइन करने बोला जाता है टेलीग्राम ग्रुप के अंदर। चैनल ज्वाइन करने का तब से सेम एक्टिविटी कराया जाता है, लाइक करने का या फॉलो करने का। फिर बीच बीच में आपको एक टास्क दिया जाता है, प्रीपेड टास्क, जिसमें आपको कुछ पैसे पे करने होते हैं और पे करने के बाद आपको कुछ कमीशन मिलता है। ऐसे मेथड से कई लोगों को स्कैम किया गया जहाँ पे लोग बिग अमाउंट्स पे कर देते हैं कमीशन हायर अर्न करने के लिए और उनको फिर ग्रुप से ब्लॉक कर दिया जाता है और उनका पैसा खो जाता है। तो इस टाइप के चैलेंजेस जो देखने मिल रहे हैं हमें, this is a real big problem. तो ये एक न्यू टाइप का Cybercrime देखने मिला जहाँ पे लोग को गिग एक्टिविटीज या वर्क फ्रॉम होम करने के नाम पे उल्लू बनाया जा रहा है और उनको काम पे लगाया जा रहा है। उनके बेसिकली इंडिया में अनएम्प्लॉयमेंट या एडिशनल मनी सोर्स जनरेट करने का जो एक क्रेज है लोगों के अंदर कि हम लोग को एक्स्ट्रा इनकम कहीं से मिल जाए तो क्या दिक्कत है, भले वो ऑथेंटिक है कि अनऑथेंटिक है, क्या मतलब है। तो ऐसे जो इमोशंस है लोगों के, उसको यूज किया जा रहा है बाय यूजिंग फेक आइडेंटिटी और WhatsApp fake WhatsApp numbers, fake accounts, fake company बना के एक नया Cybercrime को जन्म दिया जा रहा है जिसमें बहुत लोग फंस चुके हैं ऑलरेडी। तो ये था इस घटना का जानकारी। पर आपके लिए एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट क्या है कि Cybercrime क्या है। अभी इस आर्टिकल में एक दो एग्जांपल्स यूज किए गए हैं, जैसे कि S M S S dot com और S M S twenty four dot me. ये क्या है, पब्लिकली अवेलेबल वेबसाइट्स है जहाँ पे आप फोन नंबर चूज करके ऐसा WhatsApp या अदर प्लेटफॉर्म पे वो फोन नंबर यूज करके अपना आईडी बना सकते हो। बेसिकली वो फेक आईडी होगा। तो ये एग्जांपल आपको ध्यान रखना, S M S S dot com और S M S twenty four dot me, इसको आप यूज कर सकते हो Cybercrime में मेंशन करने के लिए फेक अकाउंट्स कैसे बनाया जाता है WhatsApp के ऊपर। That is a one example. और फिर इनका पेमेंट क्रिप्टो करेंसी के माध्यम से होता है, फेक अकाउंट्स बनाने का या फेक कंपनी क्रिएट करने का। तो यहाँ पे आपको क्रिप्टो करेंसी का मिसयूज भी समझना है। फिर एक इंटरनेशनल नंबर जो है वो as simple as rupees hundred में लोगों को मिल जा रहा है, तो ये भी समझने लायक बात है। तो ये तीन एस्पेक्ट खासकर आपको समझना है कि Cybercrime, क्रिप्टो करेंसी और फेक WhatsApp अकाउंट्स कैसे क्रिएट हो रहे हैं और इसकी वजह से एक, एक बड़ा सा नेक्सस बन गया Cybercrime का। इसके पीछे कोर रीजन ये बताया गया है कि इंडिया में WhatsApp यूजर्स जो है बहुत ही हाई संख्या में, इसीलिए नेक्सस वर्क भी कर पा रहे हैं। तो ये भी एक रीजन है ये सब Cybercrime के फैलने का। तो WhatsApp पे जिम्मेदारी क्या ऐसे मेथड्स बनाए ताकि अननोन और फेक कॉलर्स जो है वो लोगों तक रीच आउट ना कर सके, जो कि वेरी डिफिकल्ट। WhatsApp अभी एक एआई टेक्नोलॉजी पे सिस्टम पे काम कर रहा है जिसपे फेक कॉलर्स की संख्या बहुत घट जाएगी। तो ये WhatsApp का सॉल्यूशन है। बट अभी गवर्नमेंट से क्या एक्सपेक्टेशन है, गवर्नमेंट से ऐसा एक्सपेक्टेशन है कि वो ऐसा रूल्स एंड रेगुलेशंस बनाए जिससे कंज्यूमर्स को ये नुकसान ना हो इस इन्वायरमेंट में। तो साइबर वर्ल्ड के इन्वायरमेंट को और सिक्योर बनाया जाए, इसके लिए रेगुलेशन बनाने की जरूरत है गवर्नमेंट को। तो ये सारा एस्पेक्ट आपको समझ में आ गया। तो ये वाला आर्टिकल का काम खत्म। Cybercrime के संदर्भ में आप इस चीज को लिख पाओगे और इंटरनल सिक्योरिटी में इसका सवाल बन सकता है, खासकर ध्यान रखिएगा जनरल स्टडीज थ्री में मेंस के अंतर्गत।
और प्रीलिम्स में आपको एक दो स्टेटमेंट आके पूछ सकता है कि S M S four dot me क्या होता है, S M S four dot twenty four dot me क्या है, किस चीज़ से जुड़ा हुआ है, तो आपको ऑप्शन में हो सकता है Cybercrime, तो आप टिक लगा दो। अभी सेक्सुअल हैरेसमेंट लॉ का कंप्लायंस बना रहे, इंश्योर रहे कंट्री के अंदर, उसके लिए सुप्रीम कोर्ट ने अभी बोला है कि जितने भी गैप्स है PoSH इन्फोर्समेंट में उसको फिल किया जाए और इसके लिए गाइडलाइंस इशू किया गया ताकि कमिटीज को सेटअप किया जाए और वुमेन्स का सिक्योरिटी इंश्योर किया जाए वर्क स्पेस के अंतर्गत। तो ये आपको हल्का कंटेक्चुअल अवेयरनेस होना चाहिए अबाउट PoSH. जैसा हमने बात किया, अब ये PoSH से डिस्कशन में है बहुत दिनों से, तो it can be an important topic in the mains examination and prelims also. तो इसके कुछ की प्रोविजंस आपको पता होना चाहिए। अब इसी से आपको पता है Kerala Story मूवी जो है West Bengal में बैन हो गया है और तमिलनाडु के जो फिल्म मेकर्स एसोसिएशन है उन्होंने बोला कि हम फिल्म रिलीज नहीं करने देंगे। तो इस वजह से जो सुप्रीम कोर्ट ने भी फैसला सुना है एक पिटीशन के आधार पर कि देखिए Kerala Story जो है पूरे इंडिया में चल रहा है, तो ये दो, दो स्टेट स्पेशली West Bengal में क्या प्रॉब्लम है कि उसको बैन क्यों कर रहा है, जिसको नहीं देखना वो मूवी नहीं देखेंगे, पर बैन करने लायक तो कोई मैटर है नहीं। तो दिस इज द अंडरस्टैंडिंग जो आपको ध्यान रखना है कि बैन करना कैसे इनवैलिड है, मतलब हर चीज़ बैन करना सोल्यूशन नहीं होता। तो उस कंटेक्स्ट में आप इसी को हल्का पढ़ेंगे, एग्जाम्पल की तरह यूज कर सकते हो आप, इस टाइप का कोई क्वेश्चन बनता है तो। अब पेज टू में एक आर्टिकल है जहाँ पे इलाहाबाद हाई कोर्ट ने, आपको पता होगा Gyanvapi एक मॉस्क है जिसके अंदर Shivling मिला, तो अब उसके अंदर कई हिंदू लोग क्लेम कर रहे हैं कि ये Shivling मिला है, कई लोग बोल रहे हैं कि ये सिर्फ एक फाउंटेन है। तो ये इस चीज पे अब डिस्कशन चल रहा है, काफी डिस्ट्रिक्ट कोर्ट ने, हाई कोर्ट ने कई फैसले किए। उसके अलावा खास बात यह है कि इसका वीडियो सर्वे भी हुआ, पर अभी हाई कोर्ट ने बोला है कि इसका Carbon Dating और सिमिलर टेस्टिंग किया जाए जिससे आइडिया लगे कि ये Shivling है और ये काफी पुराना है या किसी ने बनाया, किस तरह से ये एग्जिस्ट करता है, उसके एग्जिस्टेंस को समझा जाए, उसके फाउंडेशन में क्या क्या एलिमेंट्स पाए जाते हैं वो समझा जाए। तो ये हाई कोर्ट ने भी रिसेंट जजमेंट दिया है। तो आपको इस कंटेक्स्ट में जानना इंपॉर्टेंट हो जाता है Carbon Dating क्या होता है। तो इसके बारे में एक्सप्लेन पेज में एक आर्टिकल दिया है जो मैं दिखा देता हूँ ये कि व्हाट इज Carbon Dating. तो बेसिक Carbon Dating एक वाइडली यूज्ड मेथड है जो स्टैब्लिश करता है age of organic materials present in the in the object. Basically कोई भी ऑर्गेनिक मैटर उसमें कार्बन जरूर होगा और इसका कार्बन का एक हाफ लाइफ होता है सी फोर्टीन का, बेसिकली एक आइसोटोप है कार्बन का, इसका एक हाफ लाइफ होता है जो कि five seven three zero years है। इसका मतलब अभी ये सौ प्रेजेंट है मान लो, तो पाँच या सात सौ तीस साल बाद ये पचास हो जाएगा, फिर उसके बाद और इतने साल बाद वो पच्चीस हो जाएगा, फिर और इतने साल बाद वो साढ़े बारह परसेंट हो जाएगा। इसको हाफ लाइफ बोलते हैं, ऐसे वो घटता रहता है। तो इस हाफ लाइफ के माध्यम से हम लोग कार्बन कंटेंट निकाल लेते हैं और हम लोग गेस करते हैं, मानते हैं ऐसा ये आइसोटोप इतना मिल रहा है तो इसका मतलब इसका एज इतना होगा, ये रफली गेस कर लेते हैं हम लोग, रेंज ऑफ एज गेस कर लेते हैं। अभी सिंस Carbon Dating जो है लिविंग ऑब्जेक्ट पे काम करता है, उसी तरह नॉन लिविंग ऑब्जेक्ट्स पे हम लोग सिमिलर टेक्निक्स यूज करते हैं जहाँ पे हम लोग अदर रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स यूज करते हैं कार्बन की जगह। फॉर एग्जाम्पल पोटेशियम आर्गन और यूरेनियम थोरियम लीड टेस्टिंग, ये तीन दो टेक्निक हम लोग और यूज करते हैं। तो इनके बारे में आपको अवेयरनेस होना चाहिए। इसमें क्या प्रीलिम्स में डायरेक्टली पूछ सकता है Carbon Dating क्या होता है, uranium thorium, uranium thorium lead dating क्या होता है, पोटेशियम आर्गन डेटिंग क्या होता है, इस आपसे प्रीलिम्स में पूछ सकता है। रेडियो आइसोटोप क्या होता है, ये भी आपको अवेयरनेस होना चाहिए। इनका डीके क्या होता है, हाफ लाइफ क्या होती है, ये सब कुछ की टर्म्स है, इनका आपको अवेयरनेस रहेगा तो प्रीलिम्स के लिए बेनिफिशियल रहेगा। अब गवर्नमेंट एंड पॉलिटिक्स में इसमें ऐसे तो बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज नहीं है, पर यहाँ पे क्या है, शंघाई कॉपरेशन ऑर्गेनाइजेशन संबंधित एक अपडेट है कि SCO ने डिसाइड किया कि नालंदा यूनिवर्सिटी जो इंडिया के अंदर है, राजगीर के अंदर, अभी जो न्यू एग्जिस्ट करता है न्यू यूनिवर्सिटी जो ओल्ड यूनिवर्सिटी के प्रिंसिपल से बनाया गया है, वो एक चेयर शेयर करेगा बुद्धिस्ट हेरिटेज का। तो आपको पता होना चाहिए कि SCO जो है उसमें बुद्धिज्म एक कॉमन लिंकिंग पॉइंट है, फर्स्ट चीज़ ये समझ में आना चाहिए आपको। और सेकंड आपको ये समझ में आना चाहिए कि बुद्धिस्ट हेरिटेज जो है उसमें इंडिया कहाँ स्टैंड करता है। ये सब क्या है, ये सब अंडरस्टैंडिंग आपको एग्जाम में डायरेक्टली हेल्प नहीं करेगा, पर कहीं ना कहीं आपको एसे में, निबंध में, एथिक्स में या और किसी जगह में कोई ऐसा मुद्दा आ गया अचानक से, तो वहां पे एज एन एग्जाम्पल ऐसे चीज का यूज कर सकते हो। एक और जानकारी यह है कि पीएम आवास योजना के बारे में, सिंस ये न्यूज में है तो पीएम आवास योजना क्या होता है, इसमें की प्रोविजंस क्या है, इसका हल्का रिवाइज कर लीजिएगा आप लोग। प्राइम मिनिस्टर ने ट्रू सेकुलरिज्म पे अपने स्पीच में यूज किया वर्ड, तो ट्रू सेकुलरिज्म क्या होता है ये एक बार समझ लीजिए। जैसे उन्होंने क्या बताया ट्रू सेकुलरिज्म के बारे में कि हम लोग जो है कोई भी कास्ट और रिलीजन के बेसिस पे स्कीम नहीं बनाते, इसी को ट्रू सेकुलरिज्म बोलते हैं, जहां पे there is no difference between people of different caste and different religion. सारे स्कीम्स गवर्नमेंट के सारे बेनिफिशियरीज जो है वो एक समान है, एक बराबर है, उनको इन्होंने ट्रू सेकुलरिज्म बोला है। क्योंकि आजकल क्या डेफिनेशन आया था डायरेक्ट पॉलिटी के संदर्भ में, क्वेश्चन आया था प्रीलिम्स के अंदर कि which of the following statement defines true secularism. जैसे पूछ दिया तो आपको चार स्टेटमेंट दे देगा, आपको पहचानना होगा कौन सा मोस्ट सुटेबल है, उस केस में अंडरस्टैंडिंग आपके लिए रिलेवेंट रहेगा। अब देखिए एक्सप्रेस नेटवर्क पेज नंबर फाइव में एक अच्छा आर्टिकल है जहाँ पे इंडियन ओशन कॉन्फ्रेंस के बारे में बताया गया है। सिक्स्थ इंडियन ओशन कॉन्फ्रेंस हुआ ढाका के अंदर, जहाँ पे इंडियन ओशन कंट्रीज आए और उन्होंने डिस्कस किया। तो इंडिया ने कई सारे मुद्दों पर चर्चा किया और बताया कि कैसे इंडिया का कनेक्टिविटी को इन्हेंस करना बहुत जरूरी है with the Indian Ocean region countries, South East Asia, Gulf और सेंट्रल एशिया। मतलब कनेक्टिविटी बहुत इंपॉर्टेंट है, इफेक्टिव और efficient connectivity between Asian, because it will be game changer for all the countries in the Indian Ocean region. बोला इंपीरियलिज्म के टाइम जो है कई सारे कनेक्टिविटी और लिंकेजेस जो है डिस्टर्ब हो गए थे, ब्रेक हो गए थे। अब उसको रिवाइव करना हम लोग का रिस्पॉन्सिबिलिटी है ताकि हम लोग रिस्टोर कर सके अपने डिस्टिंक्ट रीजन्स के बीच में हम लोग फ्लो इनहेंस कर सके विद अटमोस्ट प्रायोरिटी। कुछ पच्चीस मिनिस्टर इसमें पार्टिसिपेट किए थे, ये बांग्लादेश ने ऑर्गेनाइज किया था और इंडिया फाउंडेशन ने ऑर्गेनाइज किया था, जो कि new Delhi based think tank. तो इस इवेंट के बारे में आपको अवेयरनेस होना चाहिए, इंडियन ओशन कॉन्फ्रेंस। फिर इसी के संदर्भ में मेंस में क्वेश्चन बन सकता है कि इंडियन ओशन रीजन में what is the key challenges, ये आपको पता होना चाहिए। उसको सॉल्व करने के लिए क्या क्या हमारे पास मल्टीलेटरल फोरम्स है और कनेक्टिविटी का क्या सिग्निफिकेंस है पूरे इंडियन ओशन रीजन में। ये ये तीन चीज आपसे अलग अलग क्वेश्चन में पूछा जा सकता है। तो ये तीन क्वेश्चन आपको प्रिपेयर करना है। इसके लिए आपको ये आर्टिकल थोड़ा पढ़ना पड़ सकता है, इसमें कुछ कुछ पॉइंट्स दिए हैं, जैसे कि फॉर एग्जांपल मैरीटाइम सिक्योरिटी पे फोकस होना चाहिए, फोकस होना चाहिए हम लोग का इंडो पैसिफिक और इंडियन ओशन रीजन दोनों में। हमें ये इंश्योर करना चाहिए कि कंट्री का सोवरेंटी का हम लोग रेस्पेक्ट करें। ऐसे कुछ कुछ पॉइंट्स है जो उसमें मेंशन किया जो आप रीड कर सकते हो, जो मैंने हाईलाइट कर दिया है। तो मैं ये वाला पेज भी आपके संग टेलीग्राम ग्रुप में शेयर कर दूंगा, जहां ये आर्टिकल इजीली पढ़ सकते हैं। अभी रिसेंटली IIT Bombay ने एक रिसेंट अच्छा मूव निकाला, जहां पे फर्स्ट ईयर स्टूडेंट्स पे क्या बहुत ज्यादा प्रेशर्स होता है कि वो चाहते हैं कि हम इस डिपार्टमेंट में जाके पढ़े, इस डिपार्टमेंट में जाके पढ़े। तो IIT Bombay ने ब्रांच चेंज का ऑप्शन हटा दिया है ताकि स्टूडेंट पर स्ट्रेस कम हो जाए फर्स्ट ईयर के अंदर और वो आराम से अपना पढ़ाई और अपना एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटी फोकस कर सके ताकि उन पर मेंटल स्ट्रेस ना बने। तो आज एडिटोरियल पेज में कोई तूफानी न्यूज़ नहीं है जो पढ़ के समझ सकते हो आप लोग, तो इसको स्किप करते हैं। द वर्ल्ड पेज में इमरान खान के टर्म में एक प्रोटेक्टिव बेल टर्म का यूज किया है, तो आपको इंडियन कंटेक्स्ट में समझना है कि प्रोटेक्टिव बेल क्या होता है, इसके लिए कौन सा आर्टिकल है, कौन सा प्रोविजन है, कौन सा लॉ है, ये चीज हल्का रिवाइज कर लीजिएगा, अच्छा रहेगा। और वर्ल्ड पेज में कोई तूफानी न्यूज़ नहीं है। एक बस जानकारी ये है कि कैलिफोर्निया सेनेट ने क्या किया, एक बिल क्लियर किया जहां पे कास्ट बेस्ड डिस्क्रिमिनेशन को आउटलॉ कर दिया गया, तो एक सिग्निफिकेंट डेवलपमेंट है। अब एक्सप्लेन पेज में एक ही चीज जानकारी करने का था मेनली हमारे पास, वो Carbon Dating क्या होता है उसके बारे में जो हम लोग ने पढ़ लिया है, और कुछ इंपॉर्टेंट बात है नहीं फिर इसमें। इकोनॉमी पेज में एक दो ट्रेंड समझने लायक है कि फैक्ट्री आउटपुट ग्रोथ जो है वो अपना घट गया है, फाइव मंथ्स लो पे आ गया। रिटेल इन्फ्लेशन जो है सेकंड मंथ इन अ रो पे जो है आरबीआई की कंफर्ट बैंड में, यानी कि फोर प्लस माइनस टू परसेंट के बैंड में है, तो ये एक पॉजिटिव न्यूज है। और आरबीआई गवर्नर समझते हैं कि अपना जो ग्रोथ है वो सिक्स पॉइंट फाइव परसेंट के नजदीक रहेगा फाइनेंशियल ईयर ट्वेंटी फोर में। तो ये कुछ अपडेट्स ट्रेंड्स दिए गए, ये कुछ ग्राफ्स दिए गए हैं, आपके पास पेपर है तो रीड कर सकते हो, नहीं, नहीं है तो खाली अभी ट्रेंड जान करके आगे बढ़ सकते हो, एक अवेयरनेस होना चाहिए बस। अभी ट्विटर ने नया सीईओ अपॉइंट किया, अपने लिए रिलेवेंट नहीं है जानना ये बात। फिर एक इंपॉर्टेंट टर्म है देखिए लीबोर, एक मेथड होता है जिसमें हम लोग बेंचमार्किंग करते हैं bank rates on the best of LIBOR, पहले करते थे। अब हम लोग सोफर की तरफ मूव करना चाहते हैं, सिक्योर्ड ओवरनाइट फाइनेंसिंग रेट। तो आपसे क्वेश्चन आ सकता है लीबोर क्या है। LIBOR is basically London interbank offer rate है, इसके आधार पर हम लोग ग्लोबली रेट यूज करते थे। तो इससे क्या ग्लोबली यूज होने वाला रेट था ये, तो वर्ल्ड में जब फाइनेंशियल क्राइसिस आया तो सारे बैंक इससे लिंक थे, तो सब बैंक को इक्वली फर्क पड़ा। और अब हम लोग शिफ्ट करना चाहते हैं मोर सेफर और मोर एक्यूरेट फॉर्म में, इसको बोलते हैं SOFR, secured overnight financing rate. उसके पहले इंडिया में एक modified Mumbai interbank forward outright rate भी हुआ करता था, इसके बारे में आपको अवेयरनेस होना चाहिए रेट क्या होता है। जब गूगल सर्च करके आपको मिलेगा, डेफिनेटली ईजी रहेगा, पर कंटेक्स्ट के लिए सिर्फ ये बेंचमार्क रेट है। फर्स्ट जुलाई से बैंकों को आरबीआई ने रिक्वेस्ट किया कि शिफ्ट कर जाए सोफर की तरफ, क्योंकि ये जो बाकी रेट्स है, ये जैसे मुंबई मिडनाइट रेट जो है वो हम लोग इशू करना बंद कर देंगे, पब्लिश करना बंद कर देंगे, और लीवर हमें यूज नहीं करना। तो ये दो जानकारी आपके एग्जाम के लिए ट्रेंड के लिए इंपॉर्टेंट है, और प्रीलिम्स में इनका मतलब पूछा जा सकता है एज अ स्टेटमेंट, तो ये भी आपको अवेयरनेस होना चाहिए। तो बस आज के न्यूज़पेपर में ये सब जानकारी काम की थी। आई होप आपको इनिशिएटिव अच्छा लगा हो। If you like the initiative then channel को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। तब तक के लिए best wishes for the examination.